नमस्कार दोस्तों, मैं केसी साहू सर आप सबके लिए आज एक वीडियो लाया हूं और ये वीडियो उन बच्चों के लिए बहुत ही उपयोगी होगा। आप सभी जानते हैं कि जो नई शिक्षा नीति है, नई शिक्षा नीति को चार साल हो गया है। अब इस नई शिक्षा नीति को हम राष्ट्रीय शिक्षा नीति के नाम से जानेंगे और ये जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है इसके तहत आपको क्या करना है, FLN के अंतर्गत याद रखिएगा आपको बहुत सारी ऐसी मनोरंजक गतिविधि खुद बनाने होंगे और उन मनोरंजक गतिविधियों के माध्यम से बच्चों को पढ़ाना सिखाना है। तो निश्चित रूप से नई शिक्षा नीति के तहत जो आपको परिवर्तन करना है, जो आपको बदलाव लाने हैं, वो है बच्चों की मातृभाषा के तहत आपको क्या करना है, पढ़ाना होगा। खास करके छोटे बच्चों की जब हम बात करते हैं, जब वो हमारे स्कूल में आता है तो वो अलग भाषा का क्या करता है, सामना करता है। मतलब उनके घर की भाषा अलग होती है और स्कूल की भाषा अलग होती है। तो वो सोचता है, शुरुआत में उनको ऐसा लगता है कि वो कंफर्टेबल महसूस नहीं करता है। तो हमें क्या करना है, उनकी भाषा में बात करना है और बच्चों को, खास करके छोटे बच्चे की बात करना है, उन छोटे बच्चों को उनके घर में जो बोली जाने वाली जो भाषा है, उनके घर में जिस प्रकार उनके साथ बर्ताव किया जाता है, मतलब भाषा के दृष्टिकोण से कि उनसे कैसे बात किया जाता है, उसके आधार पर हमें क्या करना है, बातें करना होगा और उन्हीं की भाषा में हमको पढ़ाना होगा और वो भी खेल गतिविधियों के माध्यम से पढ़ाना है। ठीक है, सिंपल सी बात है, यदि हम भाषा पढ़ा रहे हैं, गणित पढ़ा रहे हैं, है ना, मुख्य रूप से भाषा और जो गणित है इन पर फोकस किया गया है। मान लिया जाए किसी बच्चे को हम केवल, ध्यान दीजिएगा छोटे बच्चे की बात कर रहे हैं, कक्षा पहली दूसरी इस तरह के जो बच्चे होंगे उनके लिए आप इस प्रकार के गतिविधि का निर्माण कर सकते हैं। छोटी छोटी जो गतिविधि आप बनाएंगे उसमें आपको क्या करना है, जो भी गतिविधि आप बनाएं उसमें बच्चों को बहुत ही सरल सरल से जो आ, सवाल हैं, कहा जाए अगर गणित की बात करें तो, और अगर हिंदी की बात करते हैं तो आप यहाँ पर मान लिया जाए कुछ अक्षरों को आप यहाँ पर लिख देते हैं। ठीक है, यहाँ पर कुछ अक्षर आपने लिख दिया, ये देखिए आपने कुछ इस प्रकार का अक्षर लिख दिया और आपको क्या करना है, जो अक्षर लिखा जा रहा है उनको पहचानने के लिए उनको कहना होगा। ये देखिए इस प्रकार मैंने बहुत सारे अक्षर लिख दिए और ये गतिविधि आप स्वयं करा सकते हैं। अभी जो पुस्तक छपा हुआ है उस पुस्तक के आधार पर आपको क्या करना है, स्वयं ही इस प्रकार की गतिविधि का निर्माण करना है और बच्चों को कुछ काम देना है। अब वो काम कैसा हो सकता है, अब इन अक्षरों में से कोई भी अक्षर को पहचानने के लिए कह सकते हैं। यहां पर आप कह सकते हैं कि जिसमें इनमें से आपको क्या कहना है, क अक्षर पर, ठीक है, क अक्षर पर क्या करना है, घेरा लगाओ। इस प्रकार बच्चों को गतिविधि देना है। ब्लैक बोर्ड में ये आप बना सकते हैं और उनको एक चार्ट दे सकते हैं और ऐसी गतिविधि उनके कॉपी में भी कर सकते हैं। बस उनको क्या करना है, इस प्रकार के आपको अक्षर को लिख देना है एक डिब्बे में और चाहे तो इसको आप सुंदर सुंदर आकृतियों में भी लिख सकते हैं और उनको ये कहना है कि इसमें जो भी अक्षर आप कहें उनमें घेरा लगाने के लिए कहना है। और बच्चा क्या करेगा, शुरुआत में वो उनका अगर उच्चारण नहीं भी जानता है तो वो इस टाइप का जो अक्षर जो आपको दिखाई दे रहा होगा, है ना, उनको क्या करेगा, ये जो दिखाई दे रहा है उनको मिलान करेगा और उसको क्या करेगा, वो घेरा लगाएगा। जैसे मुझे घेरा लगाने के लिए कहा जाए तो बच्चा क्या करेगा, वो ढूंढेगा और इस प्रकार वो घेरा लगाएगा और घेरा लगाएगा, फिर वो देखेगा कि इसमें कोई और ऐसा है क्या, तो यहाँ पर और है, इस प्रकार वो घेरा लगाएगा। जैसे वो घेरा लगाता है तो हमें बच्चों के उत्साहवर्धन के लिए बाकी के जो बच्चे हैं उनको कहना है कि बच्चे ने बहुत ही शानदार तरीके से इसका क्या किया है, इनको घेरा लगाया है, तो बड़े जोरदार तरीके से ताली बजवाएंगे। याद रखिएगा, छोटे बच्चे ना, जिनको हम बोलते हैं कि हमारे लिए बहुत सिंपल सी गतिविधि है, याद रखिए वो छोटा बच्चा है और उस छोटे बच्चे के लिए जो छोटी छोटी गतिविधि होती है ना, बहुत ही मनोरंजक होती है और उनका उत्साह बढ़ता है। आप ताली बजाएंगे ना छोटे बच्चे के लिए, सारे बच्चे जब ताली बजाएंगे तो उनके मन में अलग ही फीलिंग होती है। तो याद रखिएगा, भले हमको लगता है कि तो सिंपल सी बात है, याद रखिए अगर आप छोटे से बच्चे को गिफ्ट के रूप में एक चाक या पेंसिल भी दे देते हो तो बच्चा जो है ना बड़ा खुश हो जाता है और उनको लगता है कि वाह, आज मुझे मेरे टीचर ने पेंसिल दिया, पेन दिया, चॉकलेट दिया। तो इस प्रकार हम छोटे बच्चे का उत्साहवर्धन कर सकते हैं और ऐसे बहुत सारी गतिविधि आप स्वयं बना सकते हैं। अब देखिए, आपको मान लिया जाए, देखिए मैं एक अलग से गतिविधि बना रहा हूं आपके सामने और बहुत ही सिंपल है। इस प्रकार की गतिविधि आप स्वयं भी बना सकते हैं। ये देखिए, मैं इस प्रकार करूंगा तो ये आप स्वयं बना सकते हैं, जरूरी नहीं कि आप ऐसा ही बनाएं, ये आपके ऊपर निर्भर करेगा कि आप किस प्रकार की गतिविधि बना रहे हैं। देखिए, इस प्रकार आप कुछ भी डब्बा बना सकते हैं और इसको चाहे तो आप कुछ आकृति दे सकते हैं, कुछ नाम दे सकते हैं। और इस प्रकार जब बच्चा देखता है ना तो वो खेल खेल में ही इस प्रकार की गतिविधियों को बना लेता है। अब यहाँ पर आप कुछ भी कर सकते हैं, यहाँ पर चाहे तो इनका आकृति देना है तो आप यहाँ पर इसको सांप बनाना चाहें तो सांप बनाने के लिए आप इस प्रकार इसको कर सकते हैं, जो भी आपको लगता है। और ये जो भी आकृति बना दे, बस केवल ये तो संकेत के रूप में हम बना रहे हैं और आप सुंदर तरीके से बनाना चाहें बना सकते हैं। ये देखिए, हमने बनाने का प्रयास किया छोटा सा, ये देखिए, ठीक है। अब ये जो आकृति है इसमें क्या करना है, हमको अंकों को लिख देना है। अब कुछ भी अंक आप यहाँ पर लिख सकते हैं, है ना, अंकों को लिखना चाहें या अक्षर वाला खेल भी इसमें खिलवा सकते हैं और चाहे तो अंकों को लिख सकते हैं। अब बच्चों को कहेंगे हम यहाँ पर क्रमशः एक लिख दिए, दो को छोड़ दिए, तीन लिख दिए, चार को छोड़ दिए, पांच लिख दिए, फिर यहाँ पर हमने छह लिख दिए, फिर सात को छोड़ दिए, आठ लिख दिए, नौ को छोड़ दिए और यहाँ पर हमने दस लिख दिया। अब देखिए, बहुत ही सिंपल गतिविधि है बहुत ही आसानी से इस प्रकार की गतिविधि को आप FLN के अंतर्गत करा सकते हैं और स्वयं भी इस प्रकार की गतिविधि क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। और याद रखिए, ये जो गतिविधि है ना, बच्चों को बहुत ज्यादा पसंद आने वाला है। निश्चित रूप से आपको क्या करना है, अपने कक्षा के कोई भी बच्चे जो छोटे क्लास के बच्चे हैं उनको बुलाना है और उनको कहना है कि भाई इसमें हमने जो अक्षर छोड़ रखे हैं, जो अक्षर आपको यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है, है ना, जो अंक आपको दिखाई नहीं दे रहा है, जो हमने छोड़ा है, और आपको गिनती तो आता होगा एक से दस तक, एक से बीस तक, क्योंकि क्लास वन टू के बच्चे होंगे, उनको आपको इसी प्रकार छोटे-छोटे गणित के जो सवाल है उनको देना है और उनको सिखाना है। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, इनको पूरा करने के लिए क्लास के किसी भी बच्चे को बुलाएंगे और ये अंकों को मिटा करके आप अलग-अलग गतिविधि देते जाएंगे। ठीक है, किसी बच्चे को मैंने बुलाया और उनको मैंने दे दिया चाक। अब वो देखेगा कि ये क्रमशः उनको अगर गिनती आता होगा, एक से दस तक गिनती आता होगा, तो क्या करेगा, यहाँ पर दो लिखेगा, फिर तीन, यहाँ पर चार लिखेगा, फिर पांच, यहाँ पर छह पहले से लिखा है, है ना, तो छह के बाद यहाँ पर क्या आएगा, सात आएगा, सात के बाद आठ, और आठ के बाद यहाँ क्या आएगा, नौ, और नौ के बाद दस। अब दस तक उसने अंक लिखा और यहाँ पर जब देखा तो अरे वाह, बड़ा सुंदर लग रहा है। तो निश्चित रूप से ये जो गतिविधि है ना, छोटी-छोटी गतिविधि है, ऐसे ढेर सारी गतिविधि आप बना सकते हैं हिंदी के लिए और गणित के लिए। और इस प्रकार के बहुत सारी गतिविधि मैं स्वयं बनाकर आपको दे सकता हूं यदि आप लोग मुझे कमेंट करते हैं तो। बहुत ही रोचक गतिविधि, बहुत ही रोचक कविता, आप जो चाहें उस प्रकार के आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अन्यथा इस प्रकार के वीडियो आप हमारे चैनल में बहुत सारे ऐसे गतिविधि डले हुए हैं, है ना, जो खेल गतिविधि के माध्यम से बच्चों को पढ़ाया जाता है, बहुत सारे गीत कविता के माध्यम से। निश्चित रूप से यह वीडियो बहुत उपयोगी है, तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर जरूर करिएगा। चलिए मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।